National council for teacher education यानी कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के दिनांक 4 अगस्त 2022 के इस लेटर के बाद से ये चीज़ें स्पष्ट हो गई थी कि सीटेट या फिर यूपी टेट या फिर किसी भी राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा में किसी भी वर्ष या फिर किसी भी सेमेस्टर प्रशिक्षण के दौरान अगर आपने आवेदन किया है और आपने क्वालिफाई कर लिया है तो वो टेट आपका पूरी तरीके से वैलिड होगा। इस लेटर के बाद से बहुत से अभ्यर्थियों के मन में डाउट उत्पन्न हो रहा है कि ये नियम लागू कब से होगा, क्या ये भविष्य में जो सीटेट और यूपी टेट या फिर अन्य राज्यों की शिक्षक पात्रता परीक्षा होने जा रही है उसमें लागू होगा या फिर पहले से जो अभ्यर्थी पास कर चुके हैं उसके लिए भी ये नियम मान्य होगा। इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा, पूरा डिटेल में इसी मुद्दे पर बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करना है तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। देखिए, इस पूरे प्रश्न को समझने के लिए आपको सबसे पहले इस पूरे मामले को समझना होगा। ये मामला उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ था। उत्तर प्रदेश शिक्षा विभाग के द्वारा या फिर यूँ कहें उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा पहले के जो शिक्षक थे, जो सर्विस में टीचर्स थे, उनमें कुछ टीचर्स ऐसे थे जिनकी संख्या हज़ारों की संख्या में थी। वो बिना अपना सेकेंड ईयर में रहते हुए बीएड या फिर डीएलएड के दौरान उन्होंने टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट क्वालिफाई किया और उसके बाद से शिक्षक पर भर्ती प्रक्रिया में शामिल हुए और शिक्षक के पद पर चयनित होकर के आराम से अपनी जॉब कर रहे थे। लेकिन जब शिक्षा विभाग के नज़र में ये पूरा मामला आया कि फर्स्ट ईयर में रहते हुए या फिर फर्स्ट सेमेस्टर में रहते हुए अभ्यर्थियों ने टेट क्वालिफाई कर लिया है और एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार अभी तक ये नियम था कि सेकेंड ईयर में होना आवश्यक है अगर आप अपीयरिंग में अप्लाई करना चाहते हैं, तो शिक्षा विभाग को ये लगा कि ये सभी इनवैलिड हैं और इनको शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल तो किया गया और उसके बाद से नियुक्ति पत्र दे दिया गया, इनका नियुक्ति पत्र कैंसिल होना चाहिए। इस मामले को लेकर के बेसिक शिक्षा विभाग माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाता है, जहाँ से शिक्षा विभाग के फेवर में डिसीजन दिया जाता है और एनसीटी के गाइडलाइंस के अनुसार जो एनसीटी का नियम है उनके अनुसार शिक्षा विभाग के फेवर में फैसला आता है। क्यों? क्योंकि जो सिंगल बेंच होती है वो किसी भी कानून को बनाने या फिर उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता सिंगल बेंच में। आप अगर किसी रेगुलेटरी बॉडी के कानून या नियम को चैलेंज करते हैं तो कम से कम आपको डबल बेंच में या फिर माननीय सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करना होता है। उसके बाद से ये मामला डबल बेंच में भी गया और उसके बाद ये मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट के दहलीज पर खड़ा था, जहाँ से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अंतिम रूप से फैसला दिया। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया उसमें उन्होंने ये शब्द साफ शब्दों में कहा कि अगर आप किसी भी वर्ष में रहते हुए अप्लाई करते हैं तो भी आपका पूरी तरीके से वैलिड होगा, क्योंकि एनसीटी के रेगुलेशन में जो इनकी गाइडलाइन है उसमें ये साफ मेंशन किया गया है परसुइंग वर्ड को लेकर के। परसुइंग वर्ड अभी तक सही से डिफाइन नहीं किया गया था एनसीटी के द्वारा भी, जिसको माननीय सुप्रीम कोर्ट ने डिफाइन करते हुए ये कहा कि अगर कोई अभ्यर्थी बीएड या फिर डीएलएड या फिर किसी भी शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स में एडमिशन ले लिया है तो वो परसुइंग ही माना जाएगा। और इस वजह से अगर आज आपने एडमिशन लिया सुबह में और शाम को अगर नोटिफिकेशन आ गया सीटेट या फिर यूपी टेट या फिर किसी भी राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा में आवेदन करने के लिए, तो आप पूरी तरीके से आवेदन करने के लिए पात्र होते हैं। मतलब कि आप केवल एडमिशन लिए होने चाहिए, आपका एक दिन हुआ है, दो दिन हुआ है, एक साल हुआ है, दो साल हुआ है, उसे कोई मतलब नहीं है। सिर्फ आप एडमिशन लिए होने चाहिए बीएड या फिर डीएलएड में, तो आप पूरी तरीके से पात्र होंगे।
ये जब मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया तो उस समय ये फैसला उन अभ्यर्थियों के लिए था जो पहले से इन सर्विस टीचर्स थे, यानी सिस्टम में थे, वो पहले से टेट क्वालिफाई थे, उनके लिए ये फैसला सुनाया गया था। मतलब कि ये कहीं ना कहीं रेट्रोस्पेक्टिव फैसला था, जो पहले से पास थे उन पर लागू हो रहा था। और इसी फैसले को आधार बनाते हुए एनसीटी ने 4 अगस्त 2022 को ये लेटर जारी किया गया है। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था वो पहले के टेट क्वालिफाई किए थे उनके लिए फैसला दिया गया था, और यही फैसला एनसीटी ने चूंकि लागू कर दिया, तो अब जो पहले के अगर आपने टेट क्वालिफाई किए हैं वो भी पूरी तरीके से वैलिड हो जाएगा, चाहे किसी भी वर्ष में रहते हुए या फिर किसी भी सेमेस्टर में रहते हुए आपने क्वालिफाई किया है। एनसीटी ने कहीं भी इस प्रकार की बाध्यता नहीं रखी है कि ये आने वाले टेट पर लागू होगा। जिस प्रकार से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अपना वर्डिक्ट दिया था, अपना डिसीजन दिया था, उसी डिसीजन को इन्होंने आप देख पा रहे होंगे पैरा में यहाँ पर मेंशन कर दिया है। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पहले के टेट क्वालिफाई अभ्यर्थियों के लिए फैसला दिया था, तो अब अगर आप पहले के भी क्वालिफाई हैं, आज से पहले के टेट क्वालिफाई हैं, किसी भी वर्ष या फिर किसी भी सेमेस्टर, किसी भी आ, एक तरीके से एक दिन हुआ, दो दिन हुआ रहते हुए अगर आपने अप्लाई किया था और क्वालिफाई कर लिया था तो आपका पूरी तरीके से वैलिड होगा। अब इसका प्रभाव क्या पड़ेगा इसको समझते हैं। देखिए, ये जो क्लेरिफिकेशन दिया गया है ये सीटेट के लिए दिया गया है, क्योंकि ये क्लेरिफिकेशन सीटेट के लिए ही मांगा गया था। लेकिन बात करें अगर सीटेट की एलिजिबिलिटी या फिर यूपी टेट या फिर किसी भी राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा की एलिजिबिलिटी को लेकर के, तो सबकी एलिजिबिलिटी सेम है। तो अगर सीटेट के लिए क्लेरिफिकेशन दिया गया है तो यूपी टेट के लिए भी मान्य होगा, अन्य राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए भी मान्य होगा। अब इसका प्रभाव ये पड़ेगा कि आज जो डीएलएड और बीएड सत्र 2022-24 में एडमिशन ले रहे हैं वो भी पूरी तरीके से पात्र हो गए हैं ctet 2022 दिसंबर में जो आयोजित होने वाला है उसके लिए, और यूपी टेट जो कि नवंबर में आयोजित होना प्रस्तावित है उसमें भी आवेदन करने के लिए पात्र होंगे। तो इसमें भारी उछाल आपको देखने को मिल सकता है आवेदन में, क्योंकि पहले के नियम के अनुसार जो फर्स्ट ईयर में या फिर फर्स्ट सेमेस्टर में रह रहे थे वो आवेदन करने के लिए पात्र नहीं हो रहे थे, लेकिन अब उसके नियम के अनुसार अब वो पात्र हो जाएंगे। और अगर बात करें बीएड में, तो बीएड में लगभग सवा दो लाख से ज़्यादा सीटें हैं, तो सवा दो लाख ये नए फ्रेश कैंडिडेट, और साथ ही साथ जो पहले के बीएड के कैंडिडेट होंगे जिनका अभी फर्स्ट ईयर का रिजल्ट घोषित नहीं हुआ होगा वो भी पूरी तरीके से पात्र हो जाएंगे। इसके अलावा डीएलएड दो हज़ार बाईस चौबीस बैच का सत्र, सत्र का बैच, इसके अलावा पहले के जो डीएलएड के बैच के अभ्यर्थी हैं जिनका अभी सेकंड सेमेस्टर तक पूरा अभी क्लियर नहीं हुआ था, मतलब सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट घोषित नहीं हुआ था, वो भी अब पात्र हो जाएंगे। तो इसका प्रभाव ये पड़ेगा कि भारी उछाल देखने को मिलेगा आवेदनों में, और निश्चित तौर पर ये एक तरीके से कैंडिडेट्स के लिए भी फेवरेबल है कि आप जो चीज़ें दो साल के अंदर जो सीख रहे थे उसका आकलन आप अब खुद से भी कर सकते हैं कि आप इस शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर के कितने तैयार हैं अथवा नहीं हैं। और ये कोई बाध्यता नहीं है कि आप आवेदन करें ही, आपको एक सहूलियत दी गई है माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आधार पर कि आप कभी भी रहते हुए अपना टेट क्वालिफाई कर सकते हैं, आपका टेट पूरी तरीके से वैलिड होगा। लेकिन आप इस टेट सर्टिफिकेट को यूज नहीं कर पाएंगे तब तक जब तक कि आपका शिक्षण प्रशिक्षण कोर्स समाप्त नहीं हो जाता, यानी कि आप जब तक बीएड या फिर डीएलएड कंप्लीट नहीं कर लेते हैं तब तक इस टेट सर्टिफिकेट को कहीं भी यूज नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जब supertet की परीक्षा होती है या फिर शिक्षक भर्ती के लिए कोई भी चयन प्रक्रिया होती है तो उसमें आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में कि आवेदन की अंतिम तिथि से पहले आपके पास सभी न्यूनतम अर्हता होनी चाहिए। न्यूनतम शैक्षिक अर्हता में आपका शिक्षण प्रशिक्षण कोर्स भी आता है, बीएड डीएलएड। टेट भले आप क्वालिफाई कर लिए हैं, लेकिन बीएड डीएलएड में अगर आप फाइनल सेमेस्टर या फिर फाइनल वर्ष के रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है तो भले ही आप टेट क्यों ना क्वालिफाई कर लिए हो, आप supertet के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं। टेट में तो आप वैलिड हो जाएंगे लेकिन supertet में वैलिड नहीं हो पाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।